मध्यप्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष जीतू पटवारी ने पंजाब के होशियारपुर में एक चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए भाजपा की मोधी सरकार पर जमकर निशाना साधा पहले सुनिये क्या बोले देश के प्रधान मंत्रिय भी पिछले दिनों से उनकी भाशा को हमें समझना पड़ेगा वो कल भाशन कर रहे थे कि कांग्रेस को अधर आपके वूट कर दिया तो आपके धर की तोटिया निकाल लेंगे फिर उस सब पहले कर रहे थे कि वो जो घर बने है हमारे उसके ताले ल मुसलमानों को देदेंगे फिर एक दिन पहले बोला मता देश की राजबीती में मंगल सुद्र मास मच्छी और अभी दो तिन दिन पहले बोला कि मेरे को तो भगवान ने भेजा है या किसी एक अच्छे उद्देश को लेके इश्वर ने भेजा है जो मैं मानता हूं कि कि वेजाने में इश्वर का दूुत हूं उन्होंने का में बग्वान का रूप हूं तो में इतना ही कहना चाहता हूं कि भगवान का अइसा कैसा उतार हो सकता है जो नफ्रत और घणा फेलाई जिए ये बात कहते हूं मुझे बड़ा फक्र भी है टी गुरो नानक देवय औ जान या किस्से या गुरु तुमारी में जितनी बात हैं हमने सुमी पड़ी उसमें मुगलों से संगर्श था और उसके बाद भी वाहे गुरुजी ने प्रेम, प्यार, मोहबत और त्याग, बलिदान और सेवा की बात की ये ये होता है आउतार इश्वर का आउतार ये होता ह है कि एक दिन बात करनी भली और दूसरे दिन करनी वापस नफरत की बेट के कहा एक इंटर्वी में देश के प्रदान मंत्री ने कि जब इस दिन में एंदू मुसलमान करूगा, उस दिन मेरे जीवन में राय भीत्ती में रहना मेरे लिए सार्थक्ता ही कतम हो जाईगी, और अगर इस भावना को की बीजेपी को हराना है तो फिर अकाली को भी अगर इसी प्रकार का सहीयोग मिलेगा तो इंडारिक लिए बीजेपी कोई मिलेगा ये बहुत सरल बात है बहुत बहुत घार की बात है किसान अंडुलन की बात MXP की बात किसानों के रीन की बात किसानों के लier घख बात Oliver 1 25 असासों किसानों के शार्थ की बात ये सब पता है आप लोगे हमारा तो विजधन है पांच नयाई कीfriedkin कि ये भी मोधी जी पर जिसने उनसे सवार पुछे उनको उनने देश द्रोई बता दिया। आज कांग्रेस पार्टी अगर कोई सवाल करती है तो पुरुसली परस्त बता देते हैं। जब किसान अंदोने हुआ तो पाकिस्तान और खालिस्तान की बाते हागी। आप देखो कि जिसने सवार खड़े किये, उनको कुछ नो कुछ मोधी जीने और उनके जो तथा कथित साथी है। उनने काये देश द्रोई ये नो, मतलब सवाल नी कर सकते हुआ। देश में एक विपस्ट की भूमी काये वो निभानी सकते हुआ। एसा देश चाते हैं मोधी। हम सुनते हैं कि बिना वोट का सर्फन चुनते थे, समझोता हो जाता था। जिला पंचायत निर्विरोध हो जाती थी, जन्पद हो जाती थी। कभी विदायत निर्विरोध होते नहीं देखा। पोधिजी लोग तन्तट के हट्द्या कर रहे हैं सब्सक्राइब कई यहां कि सुनावी नहीं। दरह के ध। मिजन बोर से इससे निकलवा लिए। तुमाइं वोटी निए पिना वोट का सांस है। एसे बिना वोट की सरकार बनाना चाहते। ताना शाही क्या होती है ताना शाही आपने किसी ने देखी नहीं है सुनी सुनी है दुनिया भरके ताना शाहों के नाम सुने है ताना शाही एसी होती है कि बिना वोट से जनप्रति निदी चुने और फिर जनप्रति निदी आपकी नहीं सुने आप सुनाने जाए तो चार पटवारी ने कहा है कि लोग सभा चुनाव के दौरान प्रधान मंत्री मोधी का मुख्य चुनावी मुद्दा जनता का ध्यान ध्यान ध्रमित करना और नफरत की राजनीती का सहारा लेना रहा है जबकि कॉंग्रेस पार्टी न्याय के पांच सिध्धान पर चुनाव लड़ रही है जिसका उद्देश किसान, युवा, महिला, श्रमिक सहित हर वर्ग के लिए न्याय है पंजाब के होशियारपुर में जीतू पटवारी ने कहा कि पांचवे चरण के बाद अब छठा और साथवे चरण का मतदान होना है और साफ हो गया है कि कॉंग्रेस की लहर चल रही है उन्होंने कहा कि इंडिया गठ बंधन की 300 से ज्यादा सीटें आएंगी नरेंद्र मोदी का 400 पार का नारा पंचर हो गया है और उस पंचर पर अब कई स्टिकर भी नहीं लग रहा है वो जैसे भाशा उप्योग कर रहे हैं वो बेहद निंदनिय है एक प्रधान मंत्री से ऐसी भाशा की उम्मीद कोई नहीं कर सकता है वो अपने भाशनों में मास, मचली, मंगल सूत्र, मुसल्मान से लेकर ये तक कहा कि कॉंग्रेस की सरकार बनी तो वो आपकी टोटिया निकाल कर ले जाएगी बिजली के कनेक्शन काट देंगे, बैंक खातों से पैसा निकाल लेंगे ये प्रधान मंत्री का नेरेटिव इन चुनावों में रहा है जीतू पटवारी ने कहा कि कॉंग्रेस और राहुल गांधी देश में समानता लाना चाहते हैं हमारा उद्देश है कि समाज के प्रत्येक व्यक्ति का विकास हो और संसाधनों पर हर वर्ग की हिस्सेदारी हो उन्होंने दावा किया कि इस बार इंडिया गठ बंधन की सरकार बनेगी बता दें की मध्य प्रदेश में चार चर्णों में चुनाव संपन्न होने के बाद कॉंग्रेस अध्यक्ष मलिकार जुन खडगे ने प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष श्वी जीतू पटवारी को पंजाब की होशियार पूर लोकसभा छेत्र का विशेश पर्यवेक्षक नियुक्त किया है पंजाब में अन्तिम चरण में एक जून को मतदान होगा जिसके लिए कॉंग्रेस ने नौ लोक सभा सीटों पर अब्जरवर नियुक्त किये हैं पटियाला में मनिकम तैगोर, जालंधर में गिरीश चोडनकर, मलु भट्टी विक्रमार्क को फरीद कोट, केजी जॉर्ज को अमरित सर, गुरुदासपूर और जालंधर, नितिन राउत को फिरोजपूर और सुनील केदार को फेथपूर साहिब सीट का अब्जरवर बनाय पंजाब विधान सभाचुनाव में कॉंग्रेस को सत्ता से बाहर कर सरकार बनाने वाली आम आदमी पार्टी के उत्साह चरम पर है CM भगवंत मान के नेत्रित्व में आप सरकार की दो वर्षों की उपलब्धियों के आधार पर बोट जुटाने की कोशिश करेगी आम आदमी पार्टी ने पंजाब की सभी सीटों पर जीत का दावा किया है पंजाब में कॉंग्रेस, बीजेपी और अकाली दल मैदान में है